हलो गाईज कैसे हैं आप सब स्वागत है आपका आपके अपने चैनल शेलिश पीटली लाग में आपका अपना बंदा आशा करता है आप सब स्वस्त होंगे मस्त होंगे चुस्त होंगे तंदरस्त होंगे खुश होंगे और सबसे बड़ी चीज अपनी फैमली और अपने माता लोग कमेंट करना विल्कुल भी न भूलिए और अब आप अपने इस भाई को जोईन कर सकते हैं जोईन का बटन दबाके हम बात कर रहे हैं महिंद्रा थार रॉक्स की अब वो महिंद्रा थार से कैसे डिफरेंट है आपको लेनी चाहिए या नहीं ये लास्ट राइस मैं आप पे चोड़ता हूँ लेकिन अपने भाई का एक मोटो जरूर याद रखिएगा जब भी शुरूम जाईएगा तो समाल आप पूछिएगा वो नहीं कि गाड़ी कमाई आपकी एवेज विल्कल भी नहीं होनी चाहिए तर चलिए शुरूरात करते हैं 90% SUV लवर्स क्यूं महिंद्रा थार रॉक्सेक्स के दिवाने हैं क्योंकि ये special edition SUV अपने rugged looks और दमदार off-roading से सब का दिल चुरा लेती है इसके हुड के नीचे 2.2 लीटर M-Hawk डीजल एंजिन है जो 130 BHP और 300 NTN का टॉर्क देती है Manual हो या Automatic थार अरॉक्स एक्स दोनों में है 4-wheel drive, 206 M-N-Charles का ground clearance और 660 सीन तैमिंट वाटर वेडिंग केपबिलिटी के साथ कोई भी रास्ता मुश्किल नहीं और इसका independent front suspension और multi-link rear suspension सबसे खराब रास्तों पर भी ride को smooth रखते हैं अंदर घुसो और 7-inch touchscreen infotainment system, dual airbags, ABS वगेरह से भरी हुई है लगभग RS-15, RS-16 लाख की शुरुवाती कीमत में ये एक ऐसा दमदार जानवर है जो हर रुपेय का हिसाब देती है तो क्या हो गया? अगले adventure के लिए तयार? थार ROXX आपका इंतजार कर रही है तो गाईज आपके भाई ने choice आप पे छोड़ दी क्या आप महिंदरा 5 डोर ले रहे हैं या महिंदरा 3 डोर भाई के साथ comment section में जरूर शेयर करिएगा, वीडियो के साला का जरूर बताईएगा, कमी जरूर बताईएगा ताकि आपका जे भाई नेक्स्ट वीडियो में उस कमी को दूर कर सके रहे हैं रुपेय पैसे की डिमांड या इस थार रॉक्स की डिमांड पिलकुल नहीं कर र बाई